उनका मरण एक ही उपाई सी हो सकता है, मैं समझा कर कहता हूँ, आप उसे सुनो, उनके बल को बढ़ाने वाले, ब्राह्मन भोजन, यज्य, हवन और श्राद, इन सब में जाकर तुम बाधा डालो, भूख से दुर्वल और बलहीन होकर देटा सहजी में आ मिलेंगे, तब उनक मेगनाद को बुलवाया, और सिखा पढ़ा कर उसके बल और देवताओं की प्रती वहर भाव को उतेजना दी, फिर कहा, हे पुत्र, जो देवता रण में धीर और बलवान है, और जिन्हें लड़ने का अभिमान है, उन्हें युद में जीत कर बांग लाना, बेटे ने उठ कर पिता की आग्या को शिरोधार्य किया, इसी तरह उसने सक को आग्या दी और आप भी हाथ में गदा लेकर चल दिया, रावन की चलने से प्रत्वी डगमगाने लगी और उसकी गरजना से देवर मनियों के गर्भ गिरने लगे, रावन को क्रोध सहित आते हुए सुनकर दे पालकों की सारे सुन्दर लोकों को रावन ने सुना पाया, वह बार बार भारी सीह गर्जना करके देताओं को ललकार ललकार कर गालिया देता था रण के मद में मतवाला होकर वह अपनी जोडी का योधा खोजता हुआ, जगधर में दोडता फिरा परन्तु उसे ऐसा योधा कहीं नहीं मिला, सूर्य, चंद्रमा, वायू, वरुण, कुबे, अगनी, काल और यम, आदी सम अधिकारी किन्नर, सिद, मनुष्य, देवता और नाग सभी के पीछे वह हट पूर्वक पड़ गया, किसी को भी उसने शांती पूर्वक नहीं बैठने दिया ब्रह्मा जी की सुरुष्ठी में जहां तक शरीरधारी सुरी पुरुष्थे, सभी रावन के अधिम हो गए डर के मारे सभी उसी की आग्या का पालन करते थे और नित्य आकर नम्रता पूर्वक उसके चर्णों में सिर्ण नवाते थे उसने बुजाओं के बल से सारे विश्व को वश्मे कर लिया, किसी को स्वतंत्र नहीं रहने दिया इस प्रकार मंडलीक राजाओं का शिरोमणी सार्वभवं समराट रावन अपने इच्छानुसा राज्य करने लगा देटा, यक्ष, गंधर, मन्युष्य, किन्नर और नागों की कन्याओं तथा बहुत सी अन्यसुंदरी और उत्तम स्त्रियों को उसने अपनी भुजाओं के बल से जीत कर ब्याह लिया मेगनाद से उसने जो कुछ कहा, उसे उसने मेगनाद में मानो पहले से ही कर रखा था अर्थात रावन के कहने भर की देर थी उसने आग्या पालन में तनिक भी देर नहीं की जिनको रावन ने मेगनाद से पहले ही आग्या दे रखी थी उन्होंने जो कर्तूते की उन्हीं सुनो सब राक्षसों के समुह देखने में बड़े भयानक, पापी और देवताओं को दुख देने वाले थे वे असुरों के समुह उपद्रव करते थे और माया से अनेको प्रकार के रूप धरते थे जिस प्रकार धर्म की जड़कटे वे वही सब वेद विरुद्धी काम करते थे जिस जिस थान में वे गव और ब्राह्मन को पाते थे उसी नगर, गाव और कुर्वे में आग लगा देते थे उनके डर से कहीं भी शुब आचरण, राम्मन, बोजन, यज्य, श्राद, आधी नहीं होते थे देता ब्राह्मन और गुरु को कोई नहीं मानता था, न हरी भक्ती थी, न यज्य तप और ज्यान था वेद और कुरान तो स्वपन में भी सुनने को नहीं मिलते थे जब योग, वैराग्य, तब तथा यज्य में देवताओं की भागपानी की बात रावन कहीं कानों से सुन पाता तो उसी समय स्वयां कुछ दौडता, कुछ भी रहने नहीं पाता, वह सब को पकड़ कर विद्वांस कर डालता था संसार में ऐसा भ्रष्ट आचरन पहल गया कि धर्म तो कानों में भी सुनने में नहीं आता था जो पोई वेद और पुरान कहता, उसको बहुत तरह से त्रास देता और देश से निकाल देता जाता राक्षस लोग जो गोर अत्याचार करते थे उसका वर्णन नहीं किया जा सकता हिंसा पर ही जिनकी प्रीती है, उनके पापों का क्या ठिकाना पराय धन और पराय स्त्री पर मन चलाने वाले दुष्ट चोर और जुवारी बहुत बढ़ गए लोग माता पिता और देवताओं को नहीं मानते थे और साध्यों की सेवा करना तो दूर रहा, उल्टे उनसे सेवा करवाते थे श्री शिवजी कहते हैं कि हे भवानी जिनके ऐसे आचरण है उन सब प्राणियों को राक्षस्ती समझना इस प्रकार धर्म के प्रती लोगों की अतिशें ग्लानी, अरुची, अनास्खा देखकर प्रुत्वी अत्यंत भैवीत एवं व्याकुल हो गई वह सोचने लगी कि पर्वतों, नदियों और समुद्रों का बोज मुझे इतना भारी नहीं जान पड़ता जितना भारी मुझे एक परद्रों ही दूसरों का अनिष्ट करने वाला लगता है प्रुत्वी सारे धर्मों को विपरीद देख रही है, पर रावन से भैवीत हुई, वह कुछ बोल नहीं सकती आंत्मे रिदह में सोच विचार कर गौव का रूप धारन कर धर्ती वहां गई, जहां सब देवता और मुनी चिपे थे प्रुत्वी ने रोकर उनको अपना दुख सुनाया, पर किसी से कुछ काम न बना तब देवता मुनी और गंधर्व सब मिलकर ब्रह्माजी के लोग सत्य लोग को गए भय और शोक से अत्यंत व्याकुल वेचारी प्रुत्वी भी गव का शरी धारन किये हुए उनके साथ थी ब्रह्माजी सब जान गए, उन्होंने मन में अनुमान किया कि इसमें मेरा कुछ भी वश नहीं चलने का तब उन्होंने प्रुत्वी से कहा कि जिसकी तू दासी है वही अविनाशी हमारा और तुमारा दोनों का सहायक है ब्रह्माजी ने कहा है धर्ती, मन में धीरज धारन करके श्री हरी के चर्णों का स्मरण करो प्रभु अपने दासों की पीड़ी को जानते हैं, ये तुमारी कठिन विपत्ती का नाश करेंगे सब देटा बैठ कर विचार करने लगे कि प्रभु को कहा पावे ताकि उनके सामने फुकार फरियाद करे कोई वैकुंप पूरी जाने को कहता था और कोई कहता था कि वही प्रभु शीर समुद्र में निवास करते हैं जिसके रिदय में जैसी भक्ती और प्रीती होती है, प्रभु वहां उसके लिए सदा उसी रीती से प्रकट होते हैं हे पारवती, उस समाज में मैं भी था, अवसर पाकर मैंने एक बात कही मैं तो यह जानता हूँ कि भगवान सब जगह समान जूप से व्यापक हैं, प्रेम से वे प्रकट हो जाते हैं देश, काल, दिशा, विदिशा में बताओ, ऐसी जगह कहां है, जहां प्रभु न हो वे चराचर में, चराचर में व्याप, ओते हुए ही सबसे रहित हैं और विरक्त हैं, उनकी कहीं आसकती नहीं है वे प्रेम से प्रकट होते हैं, जैसे अगनी, अगनी अव्याप्त रूप से सर्वत्र व्याप हैं, परन्तु जहां उसके लिए अर्णी मन्थनादी साधन किये जाते हैं, वहां वहां प्रकट होती है इसी प्रकार सर्वत्र व्यास भगवान भी प्रेम से प्रकट होते हैं मेरी बात सब को प्रिय लगी ब्रह्मा जी ने साधू साधू करकर बढ़ाई की मेरी बात सुनकर ब्रह्मा जी के मन में बड़ा हर्श हुआ उनका तन पुलकित हो गया और नेत्रों से प्रेम के आसु बहने लगे तब वे धीर गुद्धी ब्रह्माजी सावधान होकर हाथ जोड कर स्तुति करने लगे हे देवताओं की स्वामी सेवकों को सुख देने वाले शर्णागत की रक्षा करने वाले भगवान आपकी जय हो जय हो हे गो ब्रामनों का हित करने वाले असुरों का विनाश करने वाले समुद्र की कन्या श्री लक्षमी जी के प्रियस्वामी आपकी जय हो हे देवताओं और पृत्वी का पालन करने वाले आपकी लीला अधभुद है उसका भेर कोई नहीं जानता ऐसे जो स्वभाव से ही कृपालू और दीन दयालू है वे ही हम पर कृपा करेंगे हे अविनाशी सबके रिदय में निवास करने वाले अंतर्यामी सर्व व्यापक परम आनंद स्वरूप अग्येय इंद्रियों से परे पवित्र चरित्र माया से रहित मुकुंद मोख्षदाता आपकी जय हो जय हो इस लोग और परलोग के सब भूगों से विरक्त तथा मोख से सर्वता छूते हुए ज्याने मुनिवरुंद भी अत्यंत अनुरागी प्रेमी बनकर जिनका राद दिन ध्यान करते हैं और जिनके गुणों के समुह का गान करते हैं उन सच्चिदानंदन की जय हो जिन्होंने बिना किसी दूसरे संगी अत्वा सहायक के अकेले ही या स्वयम अपने को त्रिगुनरूप ब्रह्म्हा, विष्णू, शिवरूप बनाकर अत्वा बिना किसी उपादान कारण के अर्थात स्वयम ही सुष्ची का अभिन्न निमित्तो पादन कारण बनकर तीन प्रकार की सुष्टी उत्पन्न की वे पापोगा नाश करने वाले भग्वान हमारी सुधी ले हम न भक्ति जानते हैं न पूजा जो संसार के जन्म मृत्यों के भैका नाश करने वाले, मुनियों के मन को आनंद देने वाले और विपत्तियों के समुहों को नश्ट करने वाले हैं हम सब देखताओं के समुह मन, वचन और कर्म से चतुराई करने की बान छोड़ कर उन भगवान की शरण आये हैं सरस्वती वेद, शेश जी और संपूर्न रिशी कोई भी जिनको नहीं जानते जिन्हें दीन प्रिय हैं ऐसा वेद पुकार कर कहते हैं वेई श्री भगवान हम पर दया करें ये संसारूपी समुद्र के मन्थन के लिये मंदराचल रूप सब प्रतार से सुन्दर गुणों के धाम और सुकों की प्राशी नात आपके चरण कमलों में मुनी, सिद्ध और सारे देपता बहे से अत्यंत व्याकुल होकर नमस्कार करते हैं देर्ता और पृत्वी को भयवीत जानकर और उनके स्नेह योक्त वचन सुनकर शोग और संदेह को हरने वाली गंभीर आकाशवानी हुई हे मुनी, सिद्ध और देरताओं की स्वामियो, दरो मत, तुम्हारे लिए मैं मनुष्य का रूप धारन करूंगा और उधार पवित्र सूर्यवंच में अंशो सहित मनुष्य का अवतार लूँगा कश्यक और अधिधी ने बड़ा भारी तब किया था, मैं पहले ही उनको वर्द दे चुका हूँ, वे ही दश्रत और कौसल्या के रूप में मनुष्यों के राजा होकर श्री अयोध्याकूरी में प्रकट हुए हैं उन्ही के घर जाकर मैं रघुकुल में श्रेष्ट चार भाईयों के रूप में अवतार लूँगा, नारत के सब वचन में सत्य करूँगा और अपनी पराशक्ति के सहित अवतार लूँगा मैं प्रुथवी का सब भार हर लूँगा, हे देर बुंद तुम निर्भय हो जाओ, आकाश में ब्रह्म भगवान की वाणी को कान से सुनकर देरता तुरंत लौट गये, उनका रिदय शीतल हो गया तब ब्रह्मा जी ने प्रुथवी को समझाया, वह भी निर्भय हुई और उसके जी में भरोसा धारस आ गया